आप सबका स्वाह करता है आपके अपने चैनल महाध्यन पर वीडियो उसको लाइक करें चैनल को सब्स्क्राइब नहीं किया जल्दी है चैनल को सब्स्क्राइब करते हैं आज हम करने जा रहे हैं क्लास सिक्स्थ की वक्षीट नुमबर 21 आज का हमारा सब्जेक्ट है इंग्लेश और डेट है हमारी 9 दिसमबर 2020 क्वेशन नुमबर 1 इन दा फॉलिंग स्पेस रिकॉल और राइट या फेवरेट लाइन फ्रॉम काइट अम हमें काइट जवारी पोयम थी उससे एक अपनी फेवरेट लाइन लिखनी है मेरी फेवरेट लाइन यह है आपकी और भी कुछ हो सकती है तो आप वह भी लिख सक अब काइट हमारा पोयम का नाम है आगा रहेंगे कोशन नुमबर 2 की तरफ अरेंज द लेटर्स तु फॉर्म मेनिंगफुल वर्ड प्रॉम अब मैं रिएर्रेंज करना है लेटर्स को मेनिंगफुल बड़ लाने के लिए तो ए वाले का होगा ब्रीज बी का होगा स्प्रे सी का क्रेस्ट और फॉर्थ का डी का होगा ब्राइट हमें कोशन नुम्बर 3 देए गया है कोशन नुम्बर 3 lead the stanza from the poem and answer the questions that follow in complete sentence taking the hints provided हमें ये questions दिये गया है ये इदर की साइड हमें hints दिये गया है ब्रैकेट में हमें इनके answers लिखने है और हमें हम इसकी इसमें ये जो हमें paragraph दिया गया है इसकी भी help दे सकते हैं तो इसको शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को दि subscribe कर दीजे और अपने friends के साथ colleagues के साथ इन videos को जरू share कर दीजे अब शुरू करते हैं A part Where is the kite? The kite is in the sky. What does the word soar mean? The word soar means rise. Why does the kite soar high? Because of the power of the wind. What happens when the wind falls? When the wind falls, the kite seems to rest. State a pair of rhyming words in the given stanza और हमें जो stanza दिया गया हुआ है यह वाला इसमें से हमें rhyming words जुनने हैं तो rhyming words इसमें हमने जुनने हैं Rides, Tides Rhyming words होते हैं जो बोलने में same लगते हैं जो Rhyme करते हैं Rides, Tides, Tail, Sail, Crest, Rest उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको समिच में आ गई होगी अगर कोई doubt हो तो आप और comment section में अपने doubts पूछ सकते हैं वीडियो को जल्दी से like कर दीजे चैनल को अगर subscribe नहीं किया जल्दी subscribe कर दीजे और bell icon दबाना बिलकुल न भूलें इससे कि आपको हमारी नई वीडियो का notification सबसे पहले मिल सकें धन्यवाद